हाई दोस्तों वेलकम बैक टो माई यूटूब चैनल ग्याने भी आज हम इस वीडियों बात करने वाले टोप फाइप प्रिमेम इलेटरीन अस्कूटर के वारे में अगर आप एक नया एलेटरीन अस्कूटर लेने जा रहे हो और आपका वजट मात्र एक लाक रुपे है तो ये वीडियो आफे के लिए हो सकती है इन सभी प्रिमेम इलेटरीन अस्कूटर में आपको रेंज भी अच्छी मिल जाएगी अच्छी टोप स्पीड मिल जाएगी और इन सभी प्रिमेम इलेटरीन अस्कूटर की प्राइस मात्र एक लाक रुपे के अंदर में आपको मिलेगी इन सबी प्रिवे में एलेटरिनी अस्पुटरों में से नंबर वन पे हैं दोस्तों Ola S1 X Plus इस अस्पुटर की प्राइस मात्र 9,000 पे एक सोरूम प्राइस आपको देखने को मिलेगी औला S1 X-Pulse में 2 kWh से लेकर 3 kWh तक की बैटरी आप्षन के साथ में या स्कूर्टर आपको देखने को मिल जाती है इस अस्कूर्टर में 91 km से 151 km तक की रेंज़ देखने को मिल जाती है इस स्कूटर में आपको 85 किलो मेटर से लेके 90 किलो मेटर तकी परती घंटा टोप अस्पीट आपको देखने को मिल जाती है 40 की अस्पीट पकड़ने में 3.60 का समय लगाती है इस स्कूटर में आपको 2.7 किलो आट की BLDC हब मोटर देखने को मिल जाती है इस स्कूटर में आपको रियर और फ्रेंट में दोनों आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाता है इस स्कूटर को 0-100% फुल चार्ज होने में आपको 7 घंटे 40 मिनिट का समय आपको लग जाता है दूसे नंबर पे आता है दोस्तों Bounce Infinity E1 इलेटिन स्कूटर इस स्कूटर में आपको 1.5 किलो वाट की BODC हब मोटर देखने को मिल जाती है और इस स्कूटर की चार्जिंग टाइम की बात करें तो ये स्कूटर 0-100% फुल चार्ज करने में 6 घंटे का समय लगता है इस स्कूटर के ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो आपको फरन्ट में डिस्क और रियर में DRUMBIG देखने को मिल जाती है इस अस्कूटर के बात करें अपको यह स्कूटर आपको आ यह रोड ेकुरूमप्राइस आपको 1,0,000-0,000 तीसरे नमबर पे आता है Bigos C12i Electrine Scooter इस scooter में आपको 2.5 kilowatt की हब मोटर देखने को मिल जाती है और इस scooter की top speed की बात के तो यह scooter आपको 60 km परते घंटा की top speed में यह scooter चल सकती है इस scooter के बैटरी के बात के तो इस scooter में आपको 2 kilowatt की बैटरी पैक देखने को मिल जाती है जो की lithium oven की battery pack लगाई गई है इस scooter के range की बात के तो इस scooter में आपको 85 km तक की range देखने को मिल जाती है और इस scooter की charging time की बात के तो इस scooter को 0 से 100% full charge होने में 3 से 3.5 घंटे का समय लगता है इस scooter की braking system की बात के तो इस scooter आपको rear front में दोनों में आपको dual drum brake देखने को मिल जाती है इस scooter की price की बात के तो इस scooter आपको एक लाख on road एक स्कूर्म प्राइस देखने को मिल जाती है चोथे नंबर पर आता है जो तो पूरी EVE Pluto 7G Lightning scooter इस scooter में आपको 1.5 kilowatt की BLDC hub motor देखने को मिल जाती है और इस scooter की battery pack की बात के तो इस scooter में आपको 2.5 kilowatt की lithium-ion की battery pack देखने को मिल जाती है और इस scooter की range की बात कि दोस्तों तो इस scooter में आपको 120 किलो मिंटर तिक की IDC range देखने को मिल जाती है और इस scooter की top speed की बात के तो ये scooter आपको 60 km पर तरी गंटा की top speed से चल सकती है और इस scooter की charging time की बात के तो इस scooter में आपको 4 गंटे का समय लगता है जो कि 0% से 100% फुल चार्ज होने में समय लगाता है इस स्कूटर के ब्रेकिंग सिस्टम की बात के तो आपको फरंट में डिस्क और रियर में ड्रम बेक देखने को मिल जाती है यह वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज पिन कमें लेके हमें जरूर बताए और इस की बात के तो इस उसरस्कूटर में आपको टूब ने किलोवाट की बैटरी पैक की देखने को मिल जाती जो कि लिथीमवायन की बैटरी पैकफे लगाए गए इस उसकूटर की रेंज की बात के तो इस स्कूटर सिंगल चार्ज में 120 किलोमेटर तक की सफ़र तै करती है और इस स्कूटर की टोपर स्पीट की बात के तो यह स्कूटर 60 किलोमेटर परते घंटा की टोपर स्पीट से चल सकती है और इस स्कूटर की चार्जिंग टाइम की बात के दोस्तों तो इस स्कूटर में आपको 0-100% पे तक की एक सोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है यह वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज पिन कमेंट लेकि हमें जरूर बता है अगर यह वीडियो आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बैल अकन दवादी और कमेंट करना ना भूले जब तरह दूसरों जैहन बंदे महत्रम